तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और नई मजेदार वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको जानवरों के बारे में कुछ मजेदार फैक्ट्स बताने वाले हैं जिनके बारे में आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। कुछ फैक्ट्स को सुनकर तो आप हंसने लग जाओगे। तो चलिए बिना समय बर्बाद करे जानते हैं वो मजेदार फैक्ट्स। नंबर वन, आपने कछुए के बारे में तो सुना ही होगा। हाँ, वही जिसे अंग्रेजी में टर्टल बोला जाता है। आपने तो इसकी बहुत सारी कहानियां भी सुनी होंगी। आपको ये पता होगा कि ये बहुत ही धीरे चलता है, इसका शेल बहुत ही मजबूत होता है। पर क्या आप इनके सांस लेने के तरीके के बारे में जानते हैं? नहीं जानते हो ना, तो मैं आपको बताता हूं। कुछ कछुए अपने पिछवाड़े की मदद से भी सांस लेते हैं। जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, इनका पिछवाड़ा बड़ा काम का है क्योंकि ये जानवर यहां से सांस लेते हैं। तो दोस्तों, क्या आप भी ऐसे सांस लेना चाहोगे? नंबर दो, दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूं कि आप किसी को प्रपोज करते हो तो कैसे करोगे? आप में से ज्यादातर लोग बोलेंगे फूल देकर, है ना? पर गेंटो पेंगुइन का प्रपोज करने का अलग ही तरीका है। ये जानवर पत्थर देकर प्रपोज करते हैं। क्या अनोखा तरीका है। नंबर तीन, अगर आप किसी जानवर को मारते हैं तो आपको कुछ ज्यादा सजा नहीं होती है, पर चाइना में पांडा के लिए अलग से रूल निकाले गए हैं जिसमें से अगर आप किसी भी पांडा को जान से मारते हैं तो उसके लिए आपको मारा भी जा सकता है। और चाइना वालों, ये रूल क्या सिर्फ खाली पांडा के लिए है और बाकी जानवरों के लिए क्यों नहीं? अगर आप में से किसी को पता है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। नंबर चार, दोस्तों जिनके पास गाय हैं उनको पता है कि गाय का कुछ फिक्स नहीं होता। वो कभी ज्यादा दूध दे सकती है और कभी कम दूध दे सकती है। पर अभी अगर आपकी गाय कम दूध दे रही है तो उसे दूर करने का मेरे पास एक उपाय है। ऐसा पता चला है कि अगर गाय गाना सुनती हैं तो वो ज्यादा दूध देती हैं। आप भी ऐसा कर सकते हैं। आप अपनी गाय के सामने गाना चलाकर छोड़ दें ताकि वो ज्यादा दूध दे। नंबर पांच, आप कौवों के बारे में क्या सोचते हैं? क्या वो बेकार हैं? पर मैं आपको बता दूं कि वो बहुत ही समझदार पक्षी हैं और वो इतने समझदार हैं कि एक दूसरे के ऊपर प्रैंक भी कर सकते हैं। बस फर्क इतना है कि वह कैमरे का इस्तेमाल नहीं करते। नंबर छह, आपका कोई ना कोई बेस्ट फ्रेंड तो जरूर होगा, पर क्या आपको पता है कि गायों के भी बेस्ट फ्रेंड होते हैं? ये सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा पर यह सच है। ऐसा एक रिसर्च में पाया गया है जिससे पता चलता है कि गायों के भी बेस्ट फ्रेंड्स होते हैं और अगर उनके बेस्ट फ्रेंड्स उनके साथ हों तो वो खुश होती हैं। नंबर सात, कोबरा सांप के बारे में तो आपने सुना ही होगा। वे बहुत ही जहरीले सांप होते हैं और किसी की भी जान आराम से ले सकते हैं। आपको सिर्फ बड़े सांपों से ही नहीं, उनके बच्चों को भी ध्यान में रखना होगा, क्योंकि उनके बच्चे जैसे ही पैदा होते हैं वह आपको काट सकते हैं और आपको जान से मार सकते हैं। नंबर आठ, क्या आपको पता है ऑस्ट्रेलियन फ्लावर स्पाइडर्स के बारे में, जो कि एक मकड़ियों की प्रजाति है?
समय आने पर ये अपनी माँ को भी मार कर खा सकते हैं। अगर इनके लिए खाना कम पड़ जाए तो इनकी माँ अपने बच्चों को उकसाती है उसको खाने के लिए, ताकि वो अपने बच्चों का पेट भर सके। नंबर नौ, अगर भेड़ कभी बीमार हो जाती है तो वह अपने आप को खुद ही ठीक कर लेती है। वो वही पौधा खाती हैं जो कि उनकी बीमारी को दूर कर सके, जिससे वो जल्द ठीक हो जाती हैं। नंबर दस, दोस्तों क्या आपने कभी हाथियों को कूदते हुए देखा है? नहीं ना? वैसे भी आप कभी देख भी नहीं सकते। ऐसा इसलिए क्योंकि हाथियों को बाकी जानवरों की तरह कूदना नहीं आता। शायद ऐसा उनके वजन की वजह से होता होगा। वैसे भी हाथियों को कूदने की कोई जरूरत नहीं पड़ती। नंबर ग्यारह, दोस्तों अगर किसी को दिल की जरूरत होगी और अगर उसको दिल कहीं से भी नहीं मिल रहा हो तो उसे चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी हम ऐसी तकनीक के बहुत करीब हैं जिससे हम सुअरों के दिल का उपयोग अपने अंदर कर सकते हैं। नंबर बारह, क्या आपको पता है कि अब तक का सबसे खतरनाक जानवर कौन सा है? आपको शार्क, शेर या फिर कोई और जानवर लग रहा होगा, पर ऐसा नहीं है। मैं आपको बता दूं कि इनमें से सबसे ज्यादा खतरनाक जानवर मच्छर है, जो कि हर साल बहुत से लोगों की जान लेता है। इसीलिए इन छोटे मच्छरों से सावधान रहिए। नंबर तेरह, अगर आप कॉकरोच का सर काट देंगे तब भी वो नहीं मरेगा और हफ्तों तक जिंदा रह सकता है, और अगर मरेगा तो भूख और प्यास की वजह से मरेगा। कॉकरोच भी अपने आप में एक अजीब प्राणी है। नंबर चौदह, आपने कभी ऐसे जानवर के बारे में सुना है जो कि तीन साल तक सो सकता है? पर स्नेल एक ऐसा जानवर है जो तीन सालों तक आराम से सो सकता है। काश हम लोग भी तीन सालों तक सो पाते। नंबर पंद्रह, ऑस्ट्रिच को तो आपने देखा ही होगा। ये बहुत ही तेज भागने वाली चिड़िया है और इसका अंडा भी बहुत बड़ा होता है। पर मजेदार बात यह है कि इस जानवर की आंखें इसकी दिमाग से भी बड़ी होती हैं। जी हाँ दोस्तों, ऑस्ट्रिच यानी शुतुरमुर्ग का दिमाग बड़ा है और उसकी आंखें चौड़ी हैं। नंबर सोलह, आपने व्हेल को तो देखा ही होगा। ये प्राणी पानी के अंदर रहते हैं, पर ये पानी के अंदर सांस नहीं ले पाते, इसीलिए ये पानी के ऊपर आकर सांस लेते हैं। पर अगर ये जानवर ऐसा करते हैं तो फिर ये सोते कैसे हैं? तो दोस्तों जब ये सोते हैं तो इनका आधा दिमाग ही आराम करता है, जिसकी मदद से इनके दिमाग को उतना ही आराम मिल पाता है जितने की उसे जरूरत होती है। नंबर सत्रह, आपने तितलियों को फूलों पर उड़ते तो देखा ही होगा और वह फूलों पर बैठती भी हैं, पर आपको ये बता दूं कि तितलियां फूलों को अपने पैरों से टेस्ट करती हैं। ये हमारी तरह अपने मुंह से टेस्ट नहीं कर पाती। मुझे तो अभी पता चला। क्या आपको ये पहले से पता था? कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों आपको ये animal facts कैसे लगे? कुछ को सुनकर आपको जरूर हंसी आई होगी। कुछ जानवर बहुत ही बड़े तो कुछ बहुत ही छोटे, पर इन जानवरों के बारे में ज्यादा जानने में बहुत ही मजा आता है।
तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ताकि जब हम ऐसी बढ़िया वीडियो लाएं तो उसके बारे में आपको सबसे पहले पता चल जाए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।